इसकी मान ने पैसे लोन लेकर, कर्ज लेकर यहां वहां से उसको इंगिर्ण बनाया पुरे देश में भाग भाग के नोक्री नहीं मिली वो जवान दुबई गया नोक्री किया दुबई से घर आया अपनी बेहन की शादी करने के लिए मुंबई की पुलिस गई उसको आतंगवाद में गिरिफ्तार किया और वहां से लाने के बाद डाक्टर मतीन और खाजा यूनूस को जहां इंक्वाडिकली रखा था बाहर मतीन को बिठाया अंदर खाजा यूनूस को मारना शुरू किया वो चिलाता रहा जिसे कोई बकरे को जबा करो चिलाता चिलाता रहा और उसकी एक बैग आवाज बंद हो गए और पुलिस वाले मतीन को लेगे चले गए मतीन आई विटनेस है इसका मतीन ने चार पुलिस वालों को नाम दिया चार्शीत दाखिल करनें के बाद सरकार ने सिर्फ चार लोगों पर केश चलाने को प्रमिशन दिया और सेंक्शन नहीं दिया चार लोगों पर उन पहें दिया चलाने के लिए जो च्रुदेंस डिस्ट्रॉइब करने का जिनके उपे जिम्बेरी तिफ जो पूरा BLI का चुछ अब अब फिर चार विप्ड़ा केस नहीं नहीं हुआ है उनको फिर सरगार क्या मजाक है यानि एक लड़के को मार दिया गया, केस चल रहा है, सुप्रीम कोट में अभी तक पेंडिंग है कि 14 के 14 पे केस चलना चाहिए, परंतु केस के फाइनल होने के पहले ही उन चार पुलिस वालों को फिर से लिया, 10 को पहले लिया, ये बहुत बढ़ा अन्याय है, ये जो है न्य मानी किया है, मैं आप से बुदारिश कर रहा हूँ, अब आप जो है, एक सेविलर सरकार में आए, और सारे लोगों की उमिदें आप पे लगी हुई है, इस तरह से नोजवान को मार दिया गया, और मारने वालों का अभी उसका केस भी खतम नहीं हुआ, और उन पुलिस वाल से निकाल देना चाहिए, यह हमारी मांग है, ने तो हम इसके खिलाब जबदा सांदोरन करेंगे, अभी तो अभी चूगी चल रहा है, यह लोगडाउन चल रहा है, हम अभी सिंबोलिक कर रहे हैं, लेकिन इंसाफ का गरा घुटते हुए हम देख नहीं सकते इस तरह से, एक अभी सकता में हो या न सकता में हो, जहां भी नाइंसाफी होगी हम आवाद उठाएंगे, सरकार को जगाते रहेंगे, कोड का दर्गवजा खटटाएंगे, देखते हैं बहरी गुर्वी सरकारें कब तक आवाज नहीं सुनते हैं, हमारी में